Hello everyone, welcome to the Legal Precept channel. मैं हूं महाश्वेता पटनायक। आज मैं आपके साथ Constitution का article 269 ए के ऊपर डिस्कस करूंगी। Article 269 ए कहता है levy and collection of goods and services tax in course of interstate trade और commerce, यानी अंतर्राज्यीय व्यापार या वाणिज्य के दौरान GST का आरोपण और संग्रहण।
Article 269 ए को एलाबोरेटली डिस्कस करने से पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
GST को इम्प्लीमेंट करने के लिए Constitution में 101st amendment करना पड़ा, क्योंकि GST के रिस्पेक्ट में कोई लॉ ही नहीं था और बिना लॉ के ना कोई टैक्स लगाया जा सकता है या कलेक्ट किया जा सकता है। ये article 265 कहता है। Article 265 says no tax shall be levied or collected except by the authority of law. 101st Amendment Act के साथ ही कुछ नए आर्टिकल्स को Constitution में इंट्रोड्यूस किया गया और कुछ आर्टिकल्स को हटाया गया और कुछ आर्टिकल्स में मॉडिफाई किया गया।
GST को बारीकी में समझना चाहते हैं तो आपको कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन जानना होगा। इसे जाने बिना अगर आप GST एक्ट को देखेंगे तो आपका फंडामेंटल कभी भी क्लियर नहीं होगा। पहले अपने फंडामेंटल को स्ट्रॉन्ग कीजिए। ऐसे तो भीड़ में सब चलते हैं, खुद का पहचान बनाना है तो कुछ अलग करना होगा। आपको लगता होगा कि ये कुछ ज़्यादा ही बोल रही है, लेकिन जो बोल रही हूँ सच ही बोल रही हूँ। खुद पे जो बीतती है ना वो अपने आप जुबान पे आ ही जाती है। छोड़िए ये सब बात को, अब चलिए article 269 ए को डिस्कस करते हैं।
Article 269A says levy and collection of goods and services tax in course of interstate trade or commerce. Interstate trade और commerce के बारे में किसने कहा था? That is article 246A का क्लॉज 2। ये कहता है इंटरस्टेट सप्लाई में GST के रिस्पेक्ट में Parliament ही कानून बनाएगा और वो कानून कैसा होगा, उसे कैसे अप्लाई किया जाएगा और उसमें जो टैक्स कलेक्ट किया जाएगा उसे कैसे बांटा जाएगा, ये सब बात article 269 ए कहता है। अगर सरल भाषा में समझे तो article 246 ए के क्लॉज 2 को article 269 ए एलाबोरेटली एक्सप्लेन करता है। अब article 269 ए के क्लॉज 1 को देखते हैं।
Article 269A Clause 1 says goods and services tax and supplies in the course of interstate trade or commerce shall be levied and collected by the Government of India, and such tax shall be apportioned between the Union and the states in the manner as may be provided by the Parliament by law on the recommendation of Goods and Services Tax Council. इसका मतलब इंटरस्टेट सप्लाई में टैक्स को लेवी और कलेक्ट गवर्नमेंट ऑफ India यानी सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी और जितना भी टैक्स कलेक्ट होगा उसे GST Council के रिकमेंडेशन पर सेंटर और State दोनों के बीच में बांट दिया जाएगा। Interstate supply में जितना भी GST कलेक्ट होगा उसे आईजीएसटी कहते हैं। उसके ऊपर मैं पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुकी हूँ। जो आईजीएसटी कलेक्ट होगा उसे सेंटर और State में बांट दिया जाएगा। अब आपके मन में एक सवाल आ सकता है, ये जो आईजीएसटी कलेक्ट होगा इसमें से कौन से State को टैक्स जाएगा? जिस State को गुड्स या services जाएगा उसी State को ही ये टैक्स जाएगा, क्योंकि GST एक डेस्टिनेशन बेस्ड कंजप्शन टैक्स है। फिर सवाल आता है कि ये डेस्टिनेशन बेस्ड कंजप्शन टैक्स क्या है? डेस्टिनेशन बेस्ड कंजप्शन टैक्स में टैक्स उसी State को जाता है जिस State में supply कंज्यूम होता है। Interstate supply में जो GST कलेक्ट होगा उसे GST Council के रिकमेंडेशन पर Union और State में बांट दिया जाएगा। अब क्लॉज वन के एक्सप्लेनेशन को देखते हैं। ये कहता है for the purposes of this clause supply of goods or services or both in the course of import into the territory of India shall be deemed to be supply of goods or services or both in the course of interstate trade or commerce. Clause one का एक्सप्लेनेशन कहता है जो भी supply of goods या services या दोनों India के टेरिटोरी में इंपोर्ट होगा उसे भी interstate supply कहा जाएगा। इंपोर्ट का मतलब क्या होता है? जब विदेश से कोई सामान या सर्विस या दोनों हमारे देश को supply होगा तब उसे इंपोर्ट कहा जाएगा। अब क्लॉज टू को चलते हैं। ये कहता है the amount apportioned to a state under clause one shall not form part of the Consolidated Fund of India. ये कहता है जो भी अमाउंट क्लॉज वन के मुताबिक State को अपोर्शन किया होगा वो Consolidated Fund of India का पार्ट नहीं बनेगा। Consolidated Fund of India क्या होता है पहले इसे समझते हैं। गवर्नमेंट ऑफ India का तीन तरीके का अकाउंट होता है, that is Consolidated Fund of India, Contingency Fund और पब्लिक अकाउंट। इन तीनों के ऊपर मैं और किसी वीडियो में एलाबोरेटली डिस्कस करूंगी। जो भी टैक्स कलेक्ट होता है, जैसे कि इनकम टैक्स हो गया, कॉरपोरेशन टैक्स हो गया, कस्टम ड्यूटी हो गया या एक्साइज हो गया, वो सब Consolidated Fund of India को जाता है। Article 269A का क्लॉज टू कहता है जो भी अमाउंट क्लॉज वन के तहत कलेक्ट होगा उसे डायरेक्टली State को दे दिया जाए। ये भी सही है क्योंकि Consolidated Fund of India से पैसा निकालना एक लेंदी प्रोसेस होता है। क्लॉज वन कहता है कि जो भी टैक्स कलेक्ट होगा उसे GST Council के रिकमेंडेशन पर Union और State में बांट दिया जाएगा। अगर Union और State में कलेक्टेड टैक्स को बांट दिया जाएगा वो टैक्स State को डायरेक्टली दे दिया जाए। अब क्लॉज थ्री को चलते हैं। ये कहता है where an amount collected as tax levied under clause one has been used for the payment of the tax levied by a state under article 246A, Such amount shall not form part of the Consolidated Fund of India.
ये कहता है क्लॉज वन में जो GST कलेक्ट होता है उस GST को article 246 ए के तहत स्टेट GST से पेमेंट करने के समय जो टैक्स लगता है वो भी Consolidated Fund of India का पार्ट नहीं होता है। कुछ समझ में आया? पता है नहीं आया होगा। चलिए इसे धीरे धीरे एक्सप्लेन करती हूँ।
Clause 1 को फिर से पढ़ते हैं। ये कहता है where an amount collected as tax levied under clause 1, यानी क्लॉज 1 में जो टैक्स लेवी करके कलेक्ट किया जाएगा। क्लॉज 1 किसकी बात करता है? Inter state supply. Inter state supply में जो GST कलेक्ट होता है उसे आईजीएसटी कहते हैं।
फिर कहता है has been used for the payment of the tax levied by a state under article 246A। Article 246A में स्टेट कौन सा टैक्स लेवी करता है? That is SGST। अगर आपने मेरे पिछले वीडियो को देखा होगा अब आपके समझ में आ गया होगा। फिर से क्लॉज 3 को देखते हैं। ये कहता है where an amount collected as tax levied under clause 1 that is IGST has been used for payment of the tax levied by a state under article 246A, यानी SGST की बात करता है। Then such amount shall not form part of the Consolidated Fund of India. इसका मतलब जहां पर स्टेट की लायबिलिटी को IGST से पेमेंट किया जाएगा, जितना भी अमाउंट IGST से पे किया जाएगा वो amount Consolidated Fund of India का पार्ट नहीं होगा, बल्कि वो अमाउंट स्टेट को डायरेक्टली दे दिया जाएगा। I hope अब आपके समझ में ये आ गया होगा। अगर थोड़ा सा भी डाउट होगा तो उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के दीजिएगा, उस डाउट को मैं क्लियर करूंगी।
अब क्लॉज 4 को आते हैं। ये कहता है where an amount collected as tax levied by a state under article 246A has been used for payment of the tax levied under clause 1, such amount shall not form part of the Consolidated Fund of the state.
Clause 4 clause 3 का ठीक अपोजिट है। ये कहता है अगर SGST को IGST से सेटअप किया जाता है तो फिर ये जो अमाउंट है उसे Consolidated Fund of State का पार्ट नहीं माना जाएगा।
अगर सरल भाषा में क्लॉज 3 और क्लॉज 4 को समझेंगे तो ये समझ में आएगा कि जहां पर IGST से SGST को सेटअप किया जाता है वहां पर वो amount Consolidated Fund of India का पार्ट ना होके डायरेक्टली स्टेट को जाएगा, और जहां पर SGST से IGST को सेटअप किया जाता है वहां पर वो amount Consolidated Fund of State का हिस्सा ना होके वो अमाउंट डायरेक्टली सेंटर को जाएगा। अब लास्ट क्लॉज, क्लॉज 5 को देखते हैं। ये कहता है Parliament may by law formulate the principles for determining the place of supply And when a supply of goods or of services or both takes place in the course of interstate trade or commerce. ये कहता है Parliament चाहे तो प्लेस ऑफ supply के लिए प्रिंसिपल्स डिटरमाइन करेगी और किसी supply को इंटरस्टेट supply माना जाएगा या नहीं ये भी डिटरमाइन करेगी। प्लेस ऑफ supply यानी जिस प्लेस को supply किया जाता है, यानी डेस्टिनेशन State. Article 269 है शुरुआत से ही इंटरस्टेट ट्रेड और commerce की बात करता है। जहाँ पर इंटरस्टेट supply आएगा वहाँ पर तो Parliament ही लॉ बनाएगी। इंटरस्टेट supply में आईजीएसटी एक्ट आता है। इसके section 10, 11, 12, 13 place of supply की बात करता है।
इंटरस्टेट supply में Parliament को सब पावर दे दी गई है ताकि States के बीच में लड़ाई ना हो।
ये था article 269 A. I hope आपके समझ में article 269 ए आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में article 279 ए जो कि GST Council की बात करता है उसके ऊपर डिस्कस करूंगी। आज के वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो बहुत ही जल्द लेके आऊँगी। तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स।